नमस्कार आप देख रहे हैं, ग्लोबल इंडिया टीवी और मैं हूँ आपके साथ, प्रियांशु शर्माईरों के करते हैं, अचिकी तवाम खबरों पार बड़नगर शेहर के फुको परिवार इवं शेद्र की किसानों के द्वारा वरस्ट क्रशी विगा सधिकारी मूलचंद जी काक का सीवा निवरत होने पर कई किसानों के द्वारा पुष्प माला पहना कर स्वागत करके विदाय दी गई है बड़नगर शेद्र में क्रशी विभाग अधिकारी मूलचंद जी काक के द्वारा दी गई सीवा का बखान करते हुए उनके खेती और किसानों के लिए पूर्ण समर्पित होने पर धने वात दिया है इस मौके पर इफकू अधिकारी हरपाल सेहं इवं तुफान सेहं सरपंचे किसान सजन सेहं केवल सेहं कालू सेहं महिपाल सेहं जीवन सिंग रावली तोप राजेंद्र मोहन चुहान कालू सेहं बस्तित रहे हैं पुष्प माला से स्वागत के उपरांथ इफकू अधिकारी और क्रिशी विभा की सहिंत सभामी सभी किसानों को मौलचंद जी काग के सिवा के बारे में वस्तरत जान करे दी है इवन किसानों को नैनो करांथी के बारे में जान करे देते हुए अधिक सथी किफको नैनो डियेपी के प्रयोग की सलाह दी है उसके उपरांथ सरबंच तोफान सिहनी अधिकारी को शुपकान प्रेशित करते हुए साथ ही सभी कामों को याद करते हुए नैनो डियेपी के रिजल्ट को साचा किया है सभी किसानों ने कागजी के पूरे कारेकाल को याद करते हुए जिस तरह सभी में समन्वय स्थापित किया उसके लिए धन्यवाद प्रेशित किया है बड़नगर सी समवादाता राधेशाम सावरा की रिपोर्ट